Hello friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल sahosoft solutions पर।
और आप देखना शुरू कर चुके हैं हमारा Angular 13 का फुल tutorial सीरीज।
और आप देख रहे हैं।
पिछले वीडियो में हमने पैकेज लॉक डॉट जेसन और पैकेज डॉट जेसन के बारे में देखा, जो कि हमारे फोल्डर स्ट्रक्चर का पार्ट था। और दोस्तों आज जो वीडियो लेकर आए हैं उसमें हम ये देखेंगे मॉड्यूल्स का क्या कंसेप्ट है, मीन्स कि मॉड्यूल क्या होता है, हम कितने मॉड्यूल अपने एंगुलर एप्लीकेशन के अंदर क्रिएट कर सकते हैं और क्यों क्रिएट कर सकते हैं, उसका क्या कंसेप्ट होता है, उन सारे चीजों को हम विद प्रैक्टिकल मॉड्यूल क्रिएट करके भी इस वीडियो tutorial में देखेंगे और डिटेल्स में समझेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम एक एक करके बेसिक चीजें पहले समझेंगे कि आगे आने वाले वीडियो में हम कंपोनेंट्स क्या होता है, डेकोरेटर्स क्या होता है, पाइप्स क्या होता है, डिपेंडेंसी इंजेक्शंस क्या होता है, सर्विस क्या होता है, इनपुट आउटपुट क्या होता है, इन सारे चीजों को एक एक करके हम देखते जाएंगे जो कि बेसिक कंसेप्ट है। तो दोस्तों इस प्रोजेक्ट में हम समझेंगे जो कि हमने पिछले वीडियोज में। दोस्तों सबसे पहली बात तो ये आपको हम बता दें कि जो मॉड्यूल होता है दोस्तों एक कंटेनर होता है जो लॉजिकल कंपोनेंट और जो सर्विस होते हैं उसकी ग्रुपिंग होती है, लॉजिकल ग्रुपिंग होती है। मीन्स कि एक रिलेटेड कंपोनेंट और सर्विस का जो ग्रुपिंग होती है वो एक मॉड्यूल होता है। मीन्स कि हम अपने प्रोजेक्ट में मल्टीपल मॉड्यूल्स क्रिएट कर सकते हैं जो कि अलग-अलग फोल्डर में होते हैं। उसका एक सिनेरियो होता है, उसको एक एक करके मैं इस वीडियो में आपको समझाता हूं कि मींस कि जो दोस्तों मॉड्यूल होता है एक लॉजिकल ग्रुपिंग होता है कंपोनेंट्स और सर्विसेज का, जो कि आपके एप्लीकेशन का जो डिफॉल्ट मॉड्यूल होता है app dot module dot T S होता है। तो इसके बारे में पहले हम समझते हैं, उसके बाद हम समझेंगे कि कैस, कैसे बहुत सारे मॉड्यूल्स को हम क्रिएट कर सकते हैं अपने एप्लीकेशन के अंदर, क्यों कर सकते हैं। तो पहली बात तो यह है दोस्तों कि जो ऐप डॉट मॉड्यूल होता है, जो ऐप मॉड्यूल होता है, ये हमारे एप्लीकेशन का डिफॉल्ट मॉड्यूल होता है। मीन्स कि दोस्तों किसी भी एंगुलर एप्लीकेशन के लिए एक मॉड्यूल होना जरूरी होता है, जिसे हम रूट मॉड्यूल बोलते हैं। तो ये मॉड्यूल जरूरी होता है ऐप मॉड्यूल किसी भी एंगुलर एप्लीकेशन के लिए। उसके बाद आप मल्टीपल मॉड्यूल क्रिएट कर सकते हैं एज ए रिक्वायरमेंट। तो दोस्तों इसको पहले समझते हैं कि इसका क्या कंसेप्ट है। जैसा कि थोड़ा बहुत ओवरव्यू मैंने आपको पिछले वीडियोज में जब मैं फोल्डर स्ट्रक्चर बता रहा था तो उस टाइम बताया था। तो ये एक डेकोरेटर एक्सेप्ट करता है, एक डेकोरेटर होता है इसमें जो एनजी मॉड्यूल होता है, जो कि हम एंगुलर के कोर लाइब्रेरी से इसको इंपोर्ट करते हैं। डेकोरेटर इसको इस एनजी मॉड्यूल है दोस्तों। डेकोरेटर क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसके आगे एड्रेट लगा हुआ है। आगे एंगुलर में कहीं भी एड्रेट प्रीफिक्स के साथ देखेंगे तो आप समझ जाइए कि वो एक डेकोरेटर है, राइट। डेकोरेटर के बारे में भी हमारा अगला वीडियो आएगा तो उसमें आप देखेंगे कि डेकोरेटर क्या, उसको भी हम अच्छे से डिटेल्स में समझाएंगे। बस अभी समझ लीजिए कि NG module as a decorator यहाँ पर है और ये एक ऑब्जेक्ट एक्सेप्ट करता है जिसमें बहुत सारे एरेज होते हैं। मोस्टली जो चार या पांच एरे जो यूजफुल होते हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं, वो बाय डिफॉल्ट क्रिएट होके आते हैं। जैसे कि डिक्लेरेशन होता है, इंपोर्ट्स होता है, प्रोवाइडर्स होता है और बूटस्ट्रैप होता है। तो दोस्तों पहली बात तो हम ये बताएं कि जो डिक्लेरेशन होता है, डिक्लेरेशन में हम उनको रखते हैं जब जिनको हम एज ए कंपोनेंट क्रिएट करते हैं। अभी हम कोई इस प्रोजेक्ट में कोई भी कंपोनेंट क्रिएट करते हैं दोस्तों, तो उसको हम डिक्लेरेशन सेक्शन के अंदर हमें डिक्लेयर करना होता है, राइट, और यहाँ पर उसे इंपोर्ट करना होता है, राइट। जैसे कि बाय डिफॉल्ट app.module.ts में आप देख रहे हैं कि ये हमारा कंपोनेंट क्रिएट हुआ है, app.component.ts फाइल, आप देख सकते हैं ऐप कंपोनेंट। तो उस इसको हम कहाँ डिक्लेयर कर रखे हैं, ऐप कंपोनेंट को देखिए डिक्लेरेशन सेक्शन के अंदर है और यहाँ पर इंपोर्ट किया हुआ है, जो कि बाय डिफॉल्ट प्रोजेक्ट क्रिएट करते टाइम में ये हो जाता है। अब आगे से हम क्रिएट करके अभी मैं आपको दिखाता हूं। तो जैसे ही हम क्रिएट करेंगे तो यहाँ पर डिक्लेयर करना होगा। दो तरीका होता है दोस्तों कंपोनेंट क्रिएट करने का, राइट। या तो आप यहाँ पर राइट क्लिक करके क्रिएट कर सकते हैं, या फिर आप टर्मिनल में जाकर यहाँ पर इंटीग्रेटेड टर्मिनल में जाकर यहाँ पर, राइट, यहाँ पर आप क्रिएट कर सकते हैं। इसको मैं पहले डिलीट कर दूं। टर्मिनल में जाएंगे और यहाँ पर आप क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर इसका कमांड होता है दोस्तों कंपोनेंट क्रिएट करने का। दोनों में डिफरेंस ये होता है दोस्तों कि अगर राइट क्लिक करके अगर आप यहाँ पर क्रिएट करते हैं कंपोनेंट, तो आपको मैनुअली यहाँ पर इंपोर्ट करना होगा, लिखना होगा और यहाँ पर डिक्लेरेशन, डिक्लेरेशन सेक्शंस में डिक्लेयर करना होगा। बट अगर हम कमांड के थ्रू कोई कंपोनेंट क्रिएट करते हैं तो ऑटोमेटिकली इंपोर्ट हो जाता है यहाँ पर, और यहाँ पर डिक्लेरेशन सेक्शन में भी ऐड हो जाता है, डिक्लेयर हो जाता है। तो उसका लाइव एग्जांपल मैं आपको भी दिखाता हूं। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर कमांड होता है, आप इसको नोट करते जाइए क्योंकि आपको आगे प्रोजेक्ट बनाते टाइम यूज में आएगा या फिर इंटरव्यू पर्पस के लिए भी जरूरी होता है। तो उसके लिए होता है दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि एनजी से हम क्रिएट, एनजी से हम कोई भी कमांड चलाते हैं एंगुलर में, एनजी फॉर एंगुलर होता है। जैसे हमने एनजी सर्व किया था, एनजी न्यू क्रिएट किया था प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए, उसी तरीके से यहाँ पर हम लिखेंगे एनजी, उसके बाद हम जनरेट लिखते हैं, जनरेट, जनरेट, या फिर आप इसको शॉर्ट फॉर्म में भी लिख सकते हैं दोस्तों। जनरेट का शॉर्ट फॉर्म जी और कंपोनेंट, कंपोनेंट का शॉर्ट फॉर्म सी। तब फुल लिखिए एनजी जनरेट कंपोनेंट या फिर एनजी जी सी और कंपोनेंट का नेम, जैसे मान लो दोस्तों हमने एम्प्लॉय रख लिया, राइट। तो जैसे इंटर हिट करेंगे दोस्तों हमारा एक कंपोनेंट क्रिएट होगा जिसमें चार फाइल बनेंगे, राइट। तो एक थोड़ा सा टाइम लगता है, इसको वेट करते हैं। तो आप यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों कि चार जनरेट हो चुका है और चार फाइल बना है, राइट। एक तो बन गया आपका employee dot component dot H T M L, उसके बाद स्पेसिफिकेशन डॉट टी एस, उसके बाद डॉट टी एस, उसके बाद डॉट सी एस एस। जैसा कि आपको पता है कि अगर कोई भी कंपोनेंट क्रिएट होता है तो उसके साथ अपना एक एच टी एम एल क्रिएट होता है और एक सी एस एस जो इंटरनल सी एस एस होता है उसका फाइल क्रिएट होता है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अपडेट src app dot module dot T S भी अपडेट हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे हमने क्रिएट किया अपने आप एम्प्लॉय कंपोनेंट यहाँ पर इंपोर्ट हो गया, यहाँ पर देख सकते हैं इंपोर्ट हो गया और डिक्लेरेशन सेक्शन में भी डिक्लेयर हो गया। और ये फोल्डर देखिए यहाँ पर बन गया एम्प्लॉय नाम से। इसके अंदर आप देखिए चार फाइल बन चुका है। एक जो मेन फाइल होता है इसका employee dot component dot T S, इसमें हम वर्क करते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि अपना हर कंपोनेंट का एक सिलेक्टर होता है और यही सिलेक्टर इस कंपोनेंट का रेफरेंस होता है, इंस्टांस होता है। इसको हम जिस एच टी एम एल पेज पर रखते हैं तो इस पेज का, इस कंपोनेंट का सारा वर्क वहां पर दिखता है, शो होता है। आप यहां पर देख सकते हैं कि इस कंपोनेंट के लिए जो टेम्पलेट है employee dot component dot H T M L, इसका अपना एच टी एम एल पेज है, इसका रेफरेंस दिया हुआ है और इसका अपने सी एस एस का भी रेफरेंस दिया हुआ है। आप यहाँ पर देख सकते हैं employee component dot C S S, means कि इस सी एस एस पर कुछ भी लिखेंगे तो इसका इफेक्ट कहाँ होगा दोस्तों, इसके एच टी एम एल पर, जो कि अपना इंटरनल एच टी एम एल है। तो इंटरनल एच टी एम एल और सी एस एस, इंटरनल सी एस एस और ग्लोबल सी एस एस का जो स्टाइल्स होता है उसका मैंने डिफरेंस आपको बताया था पिछले वीडियो में, जो कि हमारा फोल्डर स्ट्रक्चर वाले में मैंने बताया था। तो आपको आई थिंक समझ में आ गया होगा क्या डिफरेंस होता है, राइट। तो ये होता है दोस्तों कि हम कंपोनेंट इस तरीके से क्रिएट करते हैं और वही चीज आपके मॉड्यूल डॉट टी एस में डिक्लेयर और इंपोर्ट करना होता है। तो अगली बात होती है दोस्तों कि हम कितने मॉड्यूल क्रिएट कर सकते हैं। अभी तो हम, हमने कंपोनेंट क्रिएट किया, हम मॉड्यूल कैसे क्रिएट करेंगे और कितने कर सकते हैं, उन सारे चीजों को भी मैं एक स्टेप बाय स्टेप बताता हूं। उससे पहले मैं आपको बता दूं ये एनजी मॉड्यूल जो डेकोरेटर होता है जो कौन-कौन सा एरे एक्सेप्ट करता है। तो हमने अभी डिक्लेरेशन सेक्शन के बारे में देखा। तो दोस्तों डिक्लेरेशन सेक्शन में हम कंपोनेंट को डिक्लेयर करते हैं, पाइप को करते हैं, डायरेक्टिव्स को करते हैं, राइट। ये सारी चीजें भी अ-, अगले आने वाले वीडियोज में हम देखेंगे कि डायरेक्टिव्स क्या होता है, कितने टाइप का होता है, पाइप कितने टाइप का होता है, ये सारी चीजें हम एक एक करके देखेंगे। बस आप यहाँ इतना समझिए कि डिक्लेरेशन सेक्शन में दोस्तों हम कंपोनेंट को, डायरेक्टिव्स को और पाइप्स को डिक्लेयर करते हैं, राइट। और अगला होता है दोस्तों इंपोर्ट्स। तो इंपोर्ट्स में दोस्तों हम मॉड्यूल्स को, जो हम मॉड्यूल क्रिएट करेंगे उसको हम इंपोर्ट करेंगे यहाँ पर, राइट। मीन्स कि जैसे ही मॉड्यूल क्रिएट करके दिखाऊंगा तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर हम उसको इंपोर्ट करेंगे। मीन्स कि कंपोनेंट हम डिक्लेरेशन सेक्शन में रखते हैं और मॉड्यूल क्रिएट करते हैं तो हम इंपोर्ट्स के अंदर रखते हैं। दोनों एरे में डिफरेंस है, इंपोर्ट्स और इंपोर्ट्स और डिक्लेरेशन सेक्शंस में। तो दोस्तों यहाँ पर आप ऑलरेडी देख रहे हैं कि ब्राउजर मॉड्यूल और ऐप राउटिंग मॉड्यूल जो कि बाय डिफॉल्ट ऐड है, इसमें प्रोजेक्ट क्रिएट करते टाइम ही ऐड हो जाता है और ये देख सकते हैं यहाँ पर इंपोर्ट भी किया हुआ है। अगली बात आती है दोस्तों कि प्रोवाइडर्स। प्रोवाइडर्स के अंदर दोस्तों हम सर्विस को रखते हैं। कोई भी सर्विस हम बनाएंगे अपने एप्लीकेशन में या यूज करेंगे तो उसको हमें प्रोवाइडर सेक्शंस के अंदर रखना होगा और उसको इंपोर्ट करना होगा इस पेज पर। जब हम करेंगे आगे वीडियोज में तो मैं आपको दिखाऊंगा कैसे प्रोवाइडर्स के अंदर रखते हैं, अगर नहीं रखेंगे तो क्या एरर आता है। तो दोस्तों aapke mind में ये भी यहाँ पर आ सकता है कि हम डिक्लेरेशन सेक्शन में कंपोनेंट को रखते हैं, प्रोवाइडर्स को अलग रखते हैं, तो हम दोनों को एक साथ क्यों नहीं रख सकते? भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे या फिर aapke mind में आ सकता है जनरली। तो दोस्तों दोनों में डिफरेंस होता है कि डिक्लेरेशन सेक्शन में कोई हम कंपोनेंट डायरेक्टिव या पाइप्स रखते हैं तो दोस्तों ये कंपाइल टाइम होता है। कंपाइल टाइम ही इसमें जो भी इशू आता है तो हमें वो इशू दिख जाता है, एरर शो कर देता है। बट सर्विस में अगर कोई एरर होता है दोस्तों तो आपका application as it is run कर जाता है, बट एरर नहीं दिखता उस टाइम, उसका रिजल्ट आपके पास नहीं आता, सही रिजल्ट नहीं आता, राइट। मींस कि ये इंजेक्टर टाइप का होता है। सर्विस हम यूज करते हैं तो इंजेक्टर टाइप का होता है और वहां पर कंपाइल टाइम पे नहीं दिखता है, इसलिए अलग-अलग इसके सेक्शन बनाए हुए हैं। अगला होता है दोस्तों बूटस्ट्रैप। बूटस्ट्रैप होता है दोस्तों कि इसके अंदर हम एप्लीकेशन बूटिंग प्रोसेस के लिए हम यूज करते हैं कि कौन सा कंपोनेंट पहले लोड होगा। तो दोस्तों ये हुआ एनजी मॉड्यूल डेकोरेटर का कंसेप्ट। दोस्तों आगे हम देखते हैं कि हम कैसे मॉड्यूल क्रिएट करते हैं। तो मॉड्यूल क्रिएट करने का कमांड होता है, हम यहाँ पर लिखेंगे एनजी जी फॉर जनरेट या जनरेट या जी कुछ भी लिख सकते हैं। उसके बाद आपको लिखना होगा मॉड्यूल और फिर उसके बाद मॉड्यूल का नेम देना होगा। तो दोस्तों मान लो दोस्तों हमने कंपनी नेम से एक मॉड्यूल क्रिएट किया, कंपनी नाम रख लिया, बाद हम इंटर हिट करेंगे, राइट। तो दोस्तों इसके बाद क्या होगा कि आप देखेंगे यहाँ पर ये क्रिएट हो गया, ऐप एसआरसी के अंदर, ऐप के अंदर, कंपनी के अंदर कंपनी मॉड्यूल और टीएस क्रिएट हो गया। दोस्तों कोई भी फाइल क्रिएट होगा तो ऐप के अंदर ही होगा, क्योंकि ऐप एक रूट फोल्डर होता है, राइट। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी नाम से फोल्डर क्रिएट हो गया, उसके अंदर आप देखिए company dot module dot T S file create हो गया है। मीन्स कि आप मॉड्यूल क्रिएट कर सकते हैं एक एप्लीकेशन के अंदर मल्टीपल। दोस्तों मान लो हमारे पास ऐसा सिनेरियो है कि हम किसी कंपनी के लिए एक ईआरपी टाइप का बना रहे हैं, राइट। मीन्स कि कंपनी मैनेजमेंट सिस्टम का एक हम सॉफ्टवेयर अगर बना रहे हैं तो उसमें हो सकता है कस्टमर पोर्टल हो, एक अकाउंट पोर्टल हो, उसके बाद आप बात कर सकते हैं एम्प्लॉय के लिए पोर्टल हो, एचआर मैनेजमेंट का अलग से पोर्टल हो। तो दोस्तों हर पोर्टल के लिए अलग-अलग हम मॉड्यूल बना लेंगे। क्यों बनाएंगे, इसका कंसेप्ट क्या है, तो उसके लिए मैं आपको बताऊं दोस्तों कि आपको पता है कि app dot module dot T S आपका रूट मॉड्यूल है और यहाँ पर हम कोई भी कंपोनेंट क्रिएट करते हैं तो उसका डिक्लेरेशन सेक्शन में रखते हैं, सर्विस बनाते हैं तो प्रोवाइडर्स के अंदर रखते हैं, कोई मॉड्यूल होता है तो इंपोर्ट्स के अंदर रखते हैं। अगर मान लो दोस्तों हमारे पास बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, हर पोर्टल के लिए अलग-अलग बहुत सारे कंपोनेंट बन जाते हैं, बहुत सारे पेज होंगे, तो उन सारे कंपोनेंट को अगर हम एक ही app dot module dot T S file के अंदर अगर इंपोर्ट करते हैं, डिक्लेरेशन सेक्शन में रखते हैं, तो ये पेज मैनेज करने में डिफिकल्टी होगी, ये कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों कि हर पोर्टल के लिए एक अपना अलग-अलग मॉड्यूल बना लेंगे और उस मॉड्यूल में उस पोर्टल से रिलेटेड, उस फीचर से रिलेटेड हम क्या करेंगे, कंपोनेंट को रखेंगे और वहां पर उसके डिक्लेरेशन सेक्शन में रखेंगे, उससे रिलेटेड सर्विस को रखेंगे, उसके डिक्लेरेशन सेक्शन में रखेंगे और उस मॉड्यूल को, हर एक पोर्टल के मॉड्यूल के रेफरेंस को हम app dot module dot T S file के अंदर लाकर रख लेंगे इस इंपोर्ट सेक्शंस के अंदर। मींस कि हर पोर्टल के लिए का अपना मॉड्यूल होगा और उस मॉड्यूल में उस पोर्टल से रिलेटेड जो भी कंपोनेंट और सर्विस होंगे उनका डिक्लेरेशन होगा और उस मॉड्यूल का रेफरेंस कहाँ होगा दोस्तों, आपका root module app dot module dot T S file के अंदर। तो दोस्तों इस कंसेप्ट को हम बोलते हैं फीचर मॉड्यूल्स। फीचर मॉड्यूल का कंसेप्ट भी बहुत बड़ा है, उसके लिए भी मैं वीडियो लेकर आऊंगा कि फीचर मॉड्यूल होता क्या है। तो इसी चीज को हम फीचर मॉड्यूल बोलते हैं। मीन्स कि हर एक लॉजिकल ग्रुपिंग कर देते हैं, राइट, कि हर एक पोर्टल के लिए अलग-अलग हम फीचर मॉड्यूल कर देते हैं कि एक फीचर के लिए अलग मॉड्यूल हमें बना लिया, इसीलिए इसको हम बोलते हैं फीचर मॉड्यूल। और जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि मॉड्यूल क्या होता है, कि लॉजिकल ग्रुपिंग होता है मोड कंपोनेंट्स और सर्विस का। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको ऐसा लग जाएगा कि यहाँ पर जैसे मैंने बताया कि हर पोर्टल का अलग-अलग मॉड्यूल होगा और उसमें उससे रिलेटेड ही कंपोनेंट और सर्विस को हम रखेंगे। मींस कि एक लॉजिकल ग्रुपिंग कर देते हैं एक मॉड्यूल के अंदर और उस मॉड्यूल को हम कहां लाकर रेफरेंस दे देंगे, app dot module dot T S file के अंदर, राइट। तो ये कंसेप्ट है फीचर मॉड्यूल का, फीचर्स मॉड्यूल, राइट। तो दोस्तों एक काम करते हैं, इससे आपका कंसेप्ट और क्लियर होगा। एक काम करते हैं कि इस कंपनी मॉड्यूल के अंदर हम कंपोनेंट क्रिएट करते हैं और उसका रेफरेंस हम कहाँ देंगे, company dot module dot T S file के अंदर, मींस कि इस डिक्लेरेशन सेक्शन के अंदर। और इस मॉड्यूल का रेफरेंस जो कंपनी मॉड्यूल है इसका रेफरेंस हम कहाँ देंगे, app dot module dot T S file के अंदर, जो कि आपके लिए एग्जाम्पल हो जाएगा, प्रैक्टिकल हो जाएगा आपके लिए। जो कि मैंने थ्योरी बताया उसका प्रैक्टिकल भी आप यहाँ पर देख लेंगे। तो उसके लिए हम क्या करते हैं दोस्तों कि एक कंपोनेंट क्रिएट करते हैं। यहाँ पर N G, G for generate, C for component. उसके बाद हमें करना क्या है, कंपनी के अंदर क्रिएट करना है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे कंपनी, कंपनी बैकस्लैश और उसके बाद हम लिखेंगे जिस नेम से आपको कंपोनेंट क्रिएट करना है। तो मान दोस्तों मैंने बनाया एम्प्लॉय लॉगिन नाम से कंपोनेंट, राइट। तो जैसे इंटर हिट करेंगे दोस्तों तो ये चार फाइल क्रिएट करेगा, वो भी कंपनी के अंदर, कंपनी फोल्डर के अंदर क्रिएट करेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कंपनी, जैसे ये कंपनी है, कंपनी के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर देखिए एम्प्लॉय लॉगिन क्रिएट हो चुका है फोल्डर। और इसके अंदर देखिए कंपोनेंट के जो फाइल होते हैं, TS file employee login dot component dot TS, employee login dot component dot specification dot TS, employee login dot component H T M L, इसका अपना एच टी एम एल यहाँ पर देख सकते हैं। सिलेक्टर के अंदर जो रेफरेंस दिया हुआ है ये, इसको अब जहां रखेंगे ये पेज का रेफरेंस हो जाएगा। और इसका अपना एच टी एम एल इसके अंदर जनरेट हो चुका है, इसका अपना सी एस एस है यहाँ पर जनरेट हो चुका है, राइट। मींस कि हम इस मॉड्यूल के अंदर एक कंपोनेंट क्रिएट कर ले। इस तरीके से इस एक एक मॉड्यूल के अंदर मल्टीपल कंपोनेंट भी क्रिएट कर सकते हैं, राइट। और इसका रेफरेंस मींस कि दोस्तों इसका रेफरेंस हमें किसके अंदर देना होगा, company dot module dot T S file के अंदर। तो इसको हम क्या करेंगे, यहां से कॉपी कर लेंगे, राइट, और company dot module dot T S file के अंदर जाएंगे और डिक्लेरेशन सेक्शन के अंदर आप देख लीजिए अपने आप डिक्लेयर हो चुका है, राइट। मींस कि इसके अंदर जैसे हमने क्रिएट किया अपने आप डिक्लेरेशन सेक्शन के अंदर एम्प्लॉय लॉगिन कंपोनेंट आ गया है और यहाँ पर इंपोर्ट भी हो गया है। इसके अंदर हमने रखा था, जबकि पहले मैंने क्रिएट किया था दोस्तों तो कहाँ उसका रेफरेंस गया था, app dot module dot T S file के अंदर। देखिए यहाँ पर एम्प्लॉय लॉगिन नाम से नहीं है, मैंने कॉपी किया था इसीलिए कि अगर यहाँ पर मैं आपको सर्च करके दिखाऊं तो यहाँ पर ये नहीं है। आप देखिए यहाँ पर नहीं मैच कर रहा है, राइट। तो मीन्स कि इसका अपना, इस कंपनी मॉड्यूल का ये अपना कंपोनेंट हो गया है, इसलिए company dot module dot T S file के अंदर अपने आप इसको रजिस्टर कर दिया, इंपोर्ट कर दिया और डिक्लेरेशन सेक्शंस के अंदर इसको डिक्लेयर भी कर दिया, राइट। अब एक चीज और क्लियर कर दूं, अगर एक कंपोनेंट एक मॉड्यूल के अंदर डिक्लेयर हो चुका है तो वही कंपोनेंट आप दूसरे मॉड्यूल के अंदर डिक्लेयर नहीं कर सकते। ये पॉइंट आप नोट कर लीजिए, एक अच्छा कंसेप्ट है। अगर मैं इसी को कॉपी करके अगर यहाँ पर app dot module dot C S file के अंदर और dot app dot module dot T S file के अंदर जाकर इसके डिक्लेरेशन सेक्शन के अंदर यहाँ पर कॉमा लगाकर यहाँ पर लाकर लिखूं तो ये एरर देगा, राइट राइट मीन्स कि यहाँ पर आप नहीं कर सकते, राइट। अगर मैं यहाँ पर इसको इंपोर्ट भी कर दूं, यहाँ पे इंपोर्ट भी कर दूं तो ये एरर हमें शो करेगा। जब रन कराएंगे तो बोलेगा कि मल्टीपल टाइम आप सप्लाई नहीं कर सकते, राइट। तो इसलिए यहाँ से हम इसको हटा देंगे। मीन्स कि मल्टीपल प्लेस पर इस एक ही कंपोनेंट को हम डिक्लेयर नहीं कर सकते। अगला बात है दोस्तों कि अब हमें क्या करना होगा इस कंपोनेंट को यूज करने के लिए, इसको ये जो कंपोनेंट मॉड्यूल और टीएस फाइल है इसको हमें क्या करना होगा, यहां से कॉपी करेंगे और इसको हम app dot module dot T S file के अंदर इंपोर्ट करेंगे, राइट। मीन्स जैसा कि मैंने बताया था कोई भी मॉड्यूल क्रिएट करेंगे तो हमें रूट मॉड्यूल के अंदर उसको इंपोर्ट करना होगा, राइट। तो यहाँ पर हम कॉमा लगाएंगे और यहाँ पर हम इसको इंपोर्ट कर देंगे, राइट। इंपोर्ट करने के लिए हमें इसका पाथ भी यहाँ पर रखना होगा। यहाँ पर इंपोर्ट कर लिया हमने और इंपोर्ट सेक्शन के अंदर रख लिया, राइट। तो ये कंसेप्ट हुआ कि मल्टीपल मॉड्यूल हम क्रिएट कर सकते हैं अपने एप्लीकेशन में। मैंने अभी एक कंपनी नेम से क्रिएट किया मॉड्यूल, आप मल्टीपल मॉड्यूल क्रिएट कर सकते हैं, उसके मल्टीपल मॉड्यूल के अंदर मल्टीपल कंपोनेंट हो सकते हैं। और यही आपका कंसेप्ट होता है कौन से कंपोनेंट का रेफरेंस कहाँ होगा और कौन से मॉड्यूल का रेफरेंस हमें कहाँ देना होगा, राइट। तो दोस्तों ये अभी आपको कहीं एरर नहीं देख रहा, दिख रहा है और हम इसको सर्व भी कर सकते हैं। तो हमारा अगर एप्लीकेशन सक्सेसफुली सर्व हो जाता है तो मीन्स कि हमारे एप्लीकेशन में कोई इशू नहीं है, हमने सही तरीके से इसको मैनेज किया, राइट। तो यहाँ पर एनजी सर्व लिखेंगे, राइट, और इंटर हिट करेंगे। थोड़ा सा टाइम लगता है इसमें। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं कि कंपाइल सक्सेसफुली दिखा रहा है, मींस कि हमारा एप्लीकेशन सक्सेसफुली कंपाइल हो गया, कोई इशू नहीं है। हम इसको ब्राउजर में भी देख सकते हैं। दोस्तों हमारे ब्राउजर में जो कि डिफॉल्ट पोर्ट होता है 4200 पोर्ट पर आप लोकल होस्ट लिखकर करेंगे तो ब्राउजर में दिख जाएगा, मीन्स कोई एरर नहीं है। तो दोस्तों ये होता है मॉड्यूल का कंसेप्ट। एक चीज और बताऊं दोस्तों कि आप कहीं-कहीं देख रहे होंगे, इसमें आपको कंफ्यूज हो रहा होगा कि यहाँ पर कहीं-कहीं एक्सपोर्ट लिखा हुआ है। जिस क्लास के पहले एक्सपोर्ट लिखा हुआ रहता है, मतलब दोस्तों कि हम इसको पब्लिकली क्लास बना रहे हैं, इसको हम कहीं भी अपने एप्लीकेशन में यूज कर सकते हैं। इंपोर्ट में हम इंपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट तभी लगाते हैं जब हम इसको किसी और पेज पर कहीं इस प्रोजेक्ट में यूज करना होता है, तो उस क्लास के पहले हम एक्सपोर्ट लगाते हैं, राइट। तो दोस्तों आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि मॉड्यूल का क्या कंसेप्ट है और कितने मॉड्यूल हम क्रिएट कर सकते हैं और क्यों कर सकते हैं और फीचर्स मॉड्यूल क्या होता है, हम कैसे क्रिएट करते हैं मॉड्यूल, कंपोनेंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं, किसका रेफरेंस कैसे सेट करते हैं, इन सारे चीजों को हमने इस वीडियो Tutorial में डिटेल्स में देखा, प्रैक्टिकल किया। फिर भी aapke mind me koi confusion हो दोस्तों तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिए ताकि हम आपके कंफ्यूजन को दूर कर सकें। अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों चलिए अगले वीडियो में मिलेंगे हम डेकोरेटर के साथ।
कि अगर आप बिल्कुल ही कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज रखना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप बहुत ही बड़े कॉर्पोरेट में काम करें बिल्कुल ही प्रॉपर तरीके से प्रोफेशनल की तरह और अच्छे से इंटरव्यू क्रैक कर सकें, अपने सैलरी को हाई दे सकें एक अच्छा सा, तो आप हमारा online class ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हम आपको प्रोवाइड करते हैं बिल्कुल ही कॉर्पोरेट लेवल का ट्रेनिंग, जिसमें कि पूरा एंगुलर कवर कराया जाता है, एंगुलर 2 से लेकर 10 तक के सारे कंसेप्ट, पूरा का पूरा टाइप स्क्रिप्ट, क्योंकि आपको टाइप स्क्रिप्ट में कोडिंग करना होता है, पूरा R X J S library हम कवर कराते हैं अपने online class में, जो कि बहुत लोग नहीं पढ़ाते हैं, आप कहीं क्लास करने जाते हैं तो वो पूरा आपको कवर कराया जाएगा, क्योंकि R X J S library जो है एंगुलर का हार्ट माना जाता है। ये सारी चीज़ें जो चीज़ मैं बोल रहा हूँ आपको यूट्यूब पर आपको कॉर्पोरेट लेवल का नहीं मिलेगा, कोई नहीं डालता है, ये सारे पेड होते हैं और क्लास में बहुत ही कॉर्पोरेट लेवल का पढ़ाया जाता है। हमारा क्लास जो है इसी चीज़ के लिए फेमस है कि हम कॉर्पोरेट लेवल का ट्रेनिंग देते हैं। इसके अलावा हम आपको सिखाएंगे एंगुलर मटेरियल और बूटस्ट्रैप भी कैसे यूज करते हैं एंगुलर में, ये सब कुछ आपको सिखाया जाता है। एपीआई इंटीग्रेशन सिखाया जाता है, एपीआई बनाना सिखाया जाता है, मतलब कि बैकएंड वाला पार्ट भी हम सिखाते हैं अपने क्लासेज में। उसके बाद Project Training दिया जाता है। Project Training में आपको ई कॉमर्स का एप्लीकेशन डेवलप करना सिखाया जाएगा, जो कि, अ, बहुत ही कॉर्पोरेट लेवल का होगा, बहुत ही ब्रॉड लेवल का होगा, जैसे कि आप फ्लिपकार्ट अमेजोन यूज करते हैं, उस लेवल का एप्लीकेशन डेवलप करना आपको सिखाया जाएगा। तो आप हमारा online class ज्वाइन करके अपने सैलरी को एक अच्छा सा हाइक दे सकते हैं, इंटरव्यू क्रैक कर सकते हैं। देखिए, अगर आप कहीं से पढ़ते हैं, दो तरीके होती है कि अगर आप मान लीजिए कि आप किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ने जाते हैं तो इंस्टीट्यूट में आपको कौन पढ़ाता है, एक तरीके से वो टीचर होगा, फैकल्टी होगा। और सच्चाई ये है कि टीचर या फैकल्टी कौन बनता है, जो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जॉब नहीं ले पाता है, जो खुद ही जॉब नहीं ले पाया तो आपको क्या ट्रेनिंग देगा, वो आपको केवल बुक वाला नॉलेज देकर आपको भेज देगा। लेकिन आप वही पढ़ के आप जब जाते हैं कंपनी में काम करने तो आप वहाँ पर काम नहीं कर पाते हैं, फिर आपको भागकर अच्छे से स्टडी करना पड़ता है, या फिर तो आपको आप काम नहीं कर पाएंगे, बोरियत फील करेंगे, या फिर आपको निकाल दिया जाएगा। और हमारा क्लास किस लिए फेमस है, क्योंकि हमारे यहाँ कोई टीचर नहीं है, हमारा जो टीम है, जो हम लोग हैं, किसी न किसी बड़े एमएनसी में काम करते हैं, तो हम लोग वही चीज़ अपने ट्रेनिंग में प्रोवाइड करते हैं जो डायरेक्टली कॉर्पोरेट में किया जाता है, काम किया जाता है, रियल चीज़ें हम आपको बताते हैं। इसलिए हमारा क्लास फेमस है। जो हमारे यहाँ से ट्रेनिंग ले लेता है उसको कहीं भी इंटरव्यू क्रैक करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है, क्योंकि हम वही चीज़ बताते हैं जो डायरेक्ट इंटरव्यू में पूछा जाता है। सामने वाले को लगता है कि आपके पास प्रॉपर नॉलेज है, एक दो साल से आपने काम किया है, उस लेवल का नॉलेज हम अपने क्लास में ज्वाइन, क्लास में हम पढ़ाते हैं।
अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उस पर क्लिक करके अभी विजिट कीजिए हमारे वेबसाइट sahosoft dot com पर और अपना बैच चूज कीजिए, चेकआउट कीजिए और क्लास ज्वाइन कर लीजिए। कल से ही अपना क्लास आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप इंक्वायरी करना चाहते हैं तो हमारे ऑफिशियल मोबाइल नंबर्स भी अवेलेबल है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या इ-, इस वीडियो के स्क्रीन पर भी आपको नीचे में दिख रहा होगा हमारा मोबाइल नंबर। आप तुरंत कॉल कीजिए, इंक्वायरी कीजिए और क्लास ज्वाइन कीजिए।